Hello friends, welcome to my channel one information. दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को बहुत सारी समस्याओं से गुजरना पड़ता है। इसमें प्रेगनेंसी के दौरान सिर दर्द होना ये भी बहुत ज्यादा सामान्य होता है, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान सिर दर्द होता क्यों है और इसके क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं और इस सिर दर्द को कम करने के लिए क्या-क्या घरेलू उपचार आप अपना सकते हैं और इसका क्या इलाज होता है, ये सारी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए एंड तक, वीडियो को बिना स्किप किए। और फ्रेंड्स, जल्दी से सब्सक्राइब बटन भी हिट करें, साथ में बेल बटन प्रेस करें नई वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसे प्रेगनेंसी में फर्स्ट ट्राइमेस्टर, सेकंड और थर्ड ट्राइमेस्टर होता है, तो प्रेगनेंसी के पहले तिमाही में यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में रक्त प्रवाह और हार्मोनल चेंजेस की वजह से सिर दर्द की समस्या बन जाती है। इसके अलावा तनाव, थकान, साइनस और आंखों में खिंचाव की वजह से भी सिर दर्द की समस्या पैदा हो जाती है। प्रेगनेंसी के दूसरी तिमाही में भी कई गर्भवती महिलाओं को सिर दर्द की समस्या बनी रहती है, जिसका रीजन जो है वो गर्दन से होता है। इसमें गर्दन की नाड़ी में होने वाला एक दोष होता है, जिसकी वजह से प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही में सिर दर्द की समस्या बनी रह सकती है। और इसी तरीके से प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में भी गर्भवती महिलाओं को सर दर्द की समस्या बनी रहती है, जो कि बहुत ही ज्यादा नॉर्मल होती है। गर्भावस्था में सिर दर्द होने पर आपका जी मचलाना, सिर का भारी रहना, चमकदार रोशनी देखने के बाद आंखों में दर्द होना, उल्टी होना या फिर कभी-कभी चक्कर आने पर भी आपको सिर दर्द जैसे लक्षण हो सकते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान माइग्रेन हो जाना या फिर टेंशन टाइप हेडेक हो जाना या फिर क्लस्टर सिर दर्द हो जाना या फिर साइनस हेडेक होना, ये सारे प्रकार हो सकते हैं गर्भावस्था के दौरान सिर दर्द होने के। तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान सिर दर्द होना बहुत ही ज्यादा सामान्य होता है और इसके कुछ घरेलू उपचार भी हैं, जैसे कि आप अच्छे से मसाज अगर अपने सर पे करती हैं तो इससे आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा और मसाज के दौरान आपको आराम मिलेगा। तो आप इस दौरान मसाज की हेल्प से भी अपने सिर दर्द को दूर कर सकती हैं। इसके अलावा योग बहुत अच्छा होता है, अगर आप योगा करती हैं सुबह के टाइम तो ये आपके सिर दर्द की समस्या को गायब कर देता है। पानी पीना गर्भावस्था के दौरान बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। जैसा कि मैं हर वीडियो में अपना कहती हूँ कि पानी जरूर पीजिए, पानी अच्छी मात्रा में पीजिए, इससे बहुत सारी समस्याएं गर्भावस्था के दौरान दूर हो जाती हैं। तो बॉडी को हाइड्रेट रखिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, भाप लीजिए, ये भी गर्भावस्था में सिर दर्द को कम करने के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो आप गर्म पानी की स्टीम लीजिए और अपने सिर को तौलिए से ढककर इसकी भाप लीजिए, तो इससे भी आपको काफी राहत मिलेगी। अदरक का सेवन बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है अगर आपको सिर दर्द है, क्योंकि माइग्रेन जैसी समस्या जो हो जाती है, यानी कि एक तरीके का जो सिर दर्द होता है, उसमें अदरक का उपचार बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। लैवेंडर का तेल बहुत ही अच्छा होता है सिर दर्द को ठीक करने के लिए, क्योंकि सिर दर्द को ठीक करने के लिए जैसे एरोमा थेरेपी एक बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव ऑप्शन होता है, तो इसलिए लैवेंडर एसेंशियल ऑयल जो होता है ये भी आपके सिर दर्द को दूर करता है। तो इस तरीके से तुलसी के तेल की मालिश आप कर सकते हैं और अपने सिर पर अच्छे से मसाज करके आप सिर दर्द की समस्या से राहत पा सकती हैं। और फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर आप धूम्रपान करती हैं या फिर अल्कोहल लेती हैं तो इससे भी सिर दर्द की समस्या बनी रहती है। तो प्रेगनेंसी के दौरान आप धूम्रपान बिल्कुल भी ना करें। भोजन ताजा करिए, स्वस्थ भोजन खाइए, तरल पदार्थों का सेवन ज्यादा करिए। गर्भावस्था के दौरान जैसा मैंने आपको बताया कि टेंशन करना, चिंता लेना इससे आप मुक्त रहिए, जितना हो सके खुश रहिए। इससे आपके घर में पल रहा शिशु का विकास भी अच्छा होता है और गर्भ में शिशु हेल्दी होता है। कोशिश करिए कि जिन जगहों पे शोर शराबा ज्यादा हो, बहुत ज्यादा आवाजें जहां पर आ रही हो जिससे आपका सिर दर्द हो रहा हो या फिर बहुत ज्यादा लाउड म्यूजिक हो, उन जगहों पर ना रहें, उन जगहों पर जाने से बचें जिससे कि आपके सिर दर्द को बढ़ावा ना मिले। तो ये कुछ बातें हैं जो कि गर्भावस्था के दौरान आपके सिर दर्द को रोकने में मददगार होती हैं। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल वन इन्फॉर्मेशन को जरूर सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching this video. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।